हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल gardendesires में। तो फ्रेंड्स, ये आपके सामने कुछ सीड्स रखे हुए हैं। ये विंटर के सीड्स हैं जो मैं इस साल लगाऊंगी। तो अभी जो है अक्टूबर एंड होने वाला है और नवंबर स्टार्ट होने वाला है, तो हमारे यहाँ पे अब सर्दियाँ स्टार्ट हो रही हैं। तो मैं ये सीड्स कुछ सोच रही हूँ लगाने के। वैसे मैंने कुछ सीड्स अपने गार्डन में लगाए थे, बट अगर आपने मेरी पिछली Videos देखी होंगी तो मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे गिलहरियाँ बहुत ज़्यादा हैं, तो वो सीड्स जो हैं वो निकाल निकाल के खा ले रही हैं। तो अब मैं सोच रही हूँ कि पॉट में सीड्स लगाऊँ और उस पॉट को जो है कवर करके रखूँ ताकि जो सीड्स हैं वो बच बच जाएं और उसमें से प्लांट्स निकल आएँ। तो आइए दिखा देती हूँ मैं आपको कि कौन कौन से सीड्स हैं जो मैं लगाने वाली हूँ। ये है नेस्ट्रेशियम का, ये लोकल ही मैंने नर्सरी से लिया है, अल्पाइन वैरायटी का। ये है गजैनिया, उसके बाद ये है फ्लॉक्स, ये कुछ इस तरह से हैं। फिर है ये कोलियस, उसके बाद असाइलम वाइट कलर का, और ये है पॉपी कैलिफोर्निया, इस शेड में है ये। Then ये एक्रोलिनियम जो पेपर फ्लावर होता है ना वो वाला है, और ये है चेरी टमाटो। उसके बाद ये है ओरिगेनो। Then ये है पालक, ये देसी वैरायटी है और ये काफ़ी अच्छे रहते हैं। और ऐसे ही ये है कस्तूरी मेथी। तो ये सब मैं इस बार लगाऊंगी फ्रेंड्स। ये मुझे साथ में फ्री मिला था, प्लांट फूड है, इसको वाटर में डाल के इसको प्लांट्स पे स्प्रे किया जाता है तो उसकी ग्रोथ अच्छी हो जाती है। क्राइसेंथेमम एनुअल जो होते हैं वो है ये। उसके बाद पेटूनिया, ये भी पेटूनिया है, ये नर्सरी लाइफ से मंगाए थे मैंने। उसके बाद मेथी, लेटस मिक्स, और फिर ये है वर्बीना। ये देखिए कलर्स नहीं पता है फ्रेंड्स इसमें कौन से निकले, बट ये ये है वाइट ब्रिंजल और बीटरूट, ये मैंने लास्ट सीज़न भी लगाई थी। और इसमें मैंने जो है कुछ अपने पुराने सीड्स सेव करके रखे हैं गजैनिया के और कैलेंडुला के। और ये कोलियस है। इसके अलावा फ्रेंड्स कुछ मैंने सीड्स अपने रखे हुए थे, ये इसमें बॉक्स में रखे हुए हैं। ये हैं ड्रैगन फ्रूट के, मेरी वीडियो भी है, तो ये उसमें सीड्स हैं, मैं आपको खोल के दिखाती हूँ एक मिनट।
तो फ्रेंड्स, ये हैं ड्रैगन फ्रूट प्लांट के सीड्स जो वाइट कलर का होता है। ये मैंने फ्रूट को राइप करके उसमें से सीड्स हार्वेस्ट किए थे। इसकी वीडियो भी मेरे चैनल पे मौजूद है, अगर आप देखना चाहें तो आप देख सकते हैं। तो मैंने इसको ग्रो करके भी दिखाया था, इससे पहले जो हार्वेस्ट किए थे वो ग्रो करके भी दिखाए थे और काफ़ी अच्छे ग्रो कर गए थे। बट जो है माउस वो वहाँ पे इसके जो छोटे छोटे सैपलिंग्स थे उसको खा गए थे। तो मैंने आपके साथ इसकी जो है वो शो की थी, रिज़ल्ट शो किया था, तो आप वो भी देख सकते हैं, मेरे चैनल पे उसकी वीडियोस हैं। तो ये ट्राई करती हूँ, वैसे गिलहरियाँ बहुत हैं तो देखती हूँ कि ये लगाती हूँ कि नहीं। वैसे अभी मैं विंटर के फ्लावर्स के सीड्स ही लगाऊंगी। और ये मेरे पास ऑर्नामेंटल चिली है, इसमें मुझे लग रहा है कि कीड़ा लग गया है। तो जो ये पाउडर है ना, ये देख रहे होगे आप, ये ये कीड़े ने इसको खा लिया हुआ है, क्योंकि ये मीठी होती है। ये देखिए ये कीड़ा मूव कर रहा है, ये मीठी मतलब इतनी कड़वी नहीं होती, तो इसको शायद ये कीड़ा लग जाता है। तो मैं इसको धूप में इसको निकाल के उसके जो सीड्स बचे हैं वो ग्रो कर लूँगी, ताकि नेक्स्ट टाइम के लिए मुझे फिर से ये सीड्स मिल जाए और मेरे पास ये ख़त्म ना हो। वैसे मेरे पास काफ़ी अच्छे प्लांट्स थे इसके, बट अब सब ख़त्म हो गए हैं। ये कुछ इसका जो अच्छा वाला है वो बचा हुआ है और I think इसमें कोई सीड, इसमें कोई कीड़ा नहीं है, तो मैं इसको जो है वो सेव करके रख लूँगी। अगर ये वालों में से सीड्स नहीं, प्लांट्स नहीं निकले तो मैं इसमें से लगा लूँगी। तो उसके अलावा फ्रेंड्स, ये हम हिमाचल गए थे तो वहाँ से मैंने कुछ मॉर्निंग ग्लोरी और ये सब जो होते हैं वहाँ से उसके सीड्स निकाल लिए थे, पहाड़ी पे लगे हुए थे, तो वो मैंने यहाँ से लिए हैं, तो इस, इसको भी ग्रो करूँगी। और ये हॉलीहॉक है, ये हम कश्मीर गए थे तो वहाँ के गार्डन से मैंने ये कुछ सीड पॉड तोड़े थे। ये देखिए ऐसे सीड पॉड लगे हुए थे और वो तोड़े थे, तो उसमें से मुझे काफ़ी सीड्स मिल गए थे। ये वैसे जो लिफाफा है वो बायोकार्ब का है, बट इसमें जो है मैंने ये हॉलीहॉक के सीड्स डाले हुए हैं। ऐसे ही कुछ जो अच्छे रह निकले थे इसमें से, जो हेल्दी सीड्स थे वो मैंने अलग रख लिए थे। ये देखिए ये भी हॉलीहॉक है। और इसके अलावा ये बालसम मेरे पास पड़ा है जो कॉम्बो अमेज़ोन में मिलता है, वो उसके ये पैक्स हैं। और ये भी हॉलीहॉक है वही, ये भी मैंने कश्मीर से लिया था। तो फ्रेंड्स इसके अलावा मैं ये वाले हॉलीहॉक है ये लगाऊंगी। ये अमेज़ोन से लिए थे और ये काफ़ी पुराने हो रहे हैं, तो देखती हूँ इस बार लग जाते हैं तो ठीक है, नहीं तो फिर फेंक देंगे, फिर फिर तो क्यों रखना इनको। और ये रेड स्पिनच है, ये देखिए गजैनिया के सीड्स हैं। इसके, इसको लगाने के लिए आपको सैंडी सॉइल चाहिए। जो टॉप पे सॉइल है वो एकदम जो है रेतीली मिट्टी हो तो फिर ये बहुत अच्छे ग्रो करते हैं। जो हार्ड मिट्टी है उसके ऊपर से ये फिर ग्रो नहीं कर पाते। तो अगर आपको इसको लगाना है तो नीचे सॉइल पे ये डाल के ऊपर बहुत हल्की लेयर एक रेते की मिट्टी जो होती है जिसे भालू कहते हैं वो डालें, तो ये बहुत अच्छे ग्रो करते हैं।
ऐसे ही ये कैलेंडुला है, ये लगा लूँगी। मैरीगोल्ड है, इसको भी मुझे बचा कर लगाना पड़ेगा क्योंकि गिलहरियाँ बहुत खा रही हैं इसको, मैरीगोल्ड को। इसके सीड्स भी ख़त्म कर दे रही हैं। ऐसे ही ये आइस फ्लावर है और ये है क्लार्किया और ये है एस्टर प्रिंसेस, ये भी मैरीगोल्ड है अफ्रीकन। और ये पॉपी आइसलैंड, ये मुझे लग रहा है रेड कलर ही होगा, वाइट नहीं होगा इसमें। और ये डेलिया हैं दोनों, पॉम स्कारलेट और ये नॉर्मल डेलिया। तो देखती हूँ, वैसे मुझे ये अमेज़ोन के सीड्स का अच्छा रिव्यू नहीं है, मैंने पहले भी यूज़ किया तो ये अच्छे ग्रो नहीं करते हैं, बट अब मेरे पास पड़े हैं तो मैं ये भी लगा लूँगी और आपके साथ इसका रिज़ल्ट शो शेयर करूँगी। ये मेरे पास मॉर्निंग ग्लोरी के सीड्स हैं, ये मैंने हार्वेस्ट किए हैं खुद से, इसी में ही डाल दिए, मेरे पास ये पैकेट पड़ा हुआ था। और ये कुछ चिली है, उसके सीड्स हैं। और ये है धतूरा होता है जो काला धतूरा, उसके सीड्स डाले हैं मैंने इसमें, तो मुझे कहीं से मिल गया था उसका, तो वो उसके सीड्स मैंने इसमें डाल दिए हैं इस तरह से। तो ये भी एक आधा सीड लगा के मैं ग्रो करूँगी। और ऐसे ही ये हॉली हॉक की जो वैरायटी है, आई थिंक इसमें भी कीड़ा लग रहा है, तो ये भी मैं ग्रो कर लूँगी, पहले इसको ही ग्रो करूँगी, फिर नहीं तो ये ख़राब हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके पास भी अगर सीड्स पड़े हैं तो उनको ज़्यादा देर तक सेव मत रखें, क्योंकि उनका जर्मिनेशन रेट वैसे ही डिक्रीज़ हो जाता है साल दर साल। तो उसे जो है उसी के टाइम, उसी टाइम जो है ग्रो कर लीजिए जब सीज़न है, उससे जो नया सीड बनेगा आप वो फिर सेव करके रख सकते हैं, ऐसे साइकिल चल सकता है। अदरवाइज़ आप ज़्यादा देर सेव रखेंगे तो उसका जर्मिनेशन रेट जो है वो बहुत जल्दी डिक्रीज़ होता है, फिफ्टी परसेंट भी नहीं रहता और फिर उसके बाद तो ग्रो ही नहीं करते। तो आई होप फ्रेंड्स आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। ऐसी ही और वीडियोस के लिए मेरे चैनल gardendesires को आप सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो मिलते हैं और ऐसी ही वीडियोस के साथ। Thank you, happy gardening.